चटी जेपीएसी का मामला अब सुप्रीम कोट तक पहुँच गया परिक्षा फल में अनियमता का आरोप लगाते हुए छात्रों के एक समुने कुछ दिन पहले सुप्रीम कोट को एक पत्र लिखा था जिस पर कोट ने संग्यान लेते हुए इसे चनहितियाचिका मदल दिया ह विनीत हमारे सेहुगे मरसाथ फोन लाइन पर मौझूद है विनीत जेपीएसी का मामला अब सुप्रीम कोट की दैली इस तक पहुँच गया है बिल्कुल शारीफ आप देखें कि जहरकंद हाई कोट में सिप्स जेपीएसी के मामले में तो लगबग दो दर्जन से जादा याचिकाएं दाली ही गई है इसके साथ ही चात्रों के वैसे समू जो कि इस परिक्षा कर सवाल उठा रहे थे इस पूरी चैन पक्रिया पर सवाल उठा रहे थे उन्होंने सुप्रीम कोट को एक पत्र लिखा था और उनके मुताबिक जो भी अन्यमिताएं बढ़ती गई हैं सिक्ष जेपीएस्टी के एक्जाम में रिजल्ट में उन सारी चीजों का उलेख सक्टिव हुए सुप्रीम कोट से मामले में अस्पशेप की गुजारिश की गई थी गुहार लगाई गई थी अब सुप्रीम कोट में उनके पत्र पर संग्यान लेते हुए इस मामले को जन्दितियासिता में तब्दिल कर दिया है तो अब छात्रों को एक उम्मीद की किरण दिख रही है कि अब उनके संगिंताफ होगा लेकिन सबसे महस्पून बात है शारीश कि अब तक जितने भी जेपीएस्टी के एक्जाम हुए हैं जितने भी चैन हुए हैं वह कहीं न कहीं सवालों की घेरे में रहा है जेपीएस्टी का हर एक्जाम हर रिजल्ट तो जेपीएस्टी को भी अब समझने की जरूरत है और राजजतरकार को भी जितोर ज्यान देने की जरूरत है कि आखि प्रार्टियों की आशिका पर इतना तक पुछ दिया जो नियुक्ति की प्रक्रिया चल वही जैसिक जेपी एस्टी में उस पर इस्थागन का आदेश दे जाड़ा है तो इन सारी चीजों की भी जब सुप्रीम कोड की टहली तक जेपी एस्टी का मामला पहुंच चुका है औ सुनवाई की दोरान क्या सथी निकल कर सामने आते हैं शारी जोई तो इसके लिए तन्दजार करना पड़ेगा विनीत मगर जैसा आपने भी कहा ये बाव हकीकत है कि चात्रों को काफी रात पहुंचे होगी कि सुप्रीम कोर्ट के दाली इस तक ये मामला पहुंचा है तो अब उन्हें जो मेरिट वाले चात रहे हैं अगर इसमें जो गरवड़ी का रोप लग रहा है वो सिद होता तो उनको बहुत बड़ा फाइदा होने जा रहा है फिलाल आपका शुक्रिया वनीत बाची तमाम जानकारियों के लिए